पीली भीत में गुम हुई भैंस को खोजने गए दो ग्रामीनों को वनकर्मियों ने गोली मार दी है एक व्यक्ति की मोके पर ही मोत हो गई है और दूसरे को गंभीर हालत में CHC में भरती कराया गया है जहां उसका इलाज जारी है वही वन कर्मियों व ग्रामीनों के बीच हुई कहा सुनी को लेकर ग्रामीन की मोत के बाद आक्रोशित ग्रामीनों में रोश है सूशना मिलते ही DM और SP ने मोके पर पहुँच कर ग्रामीनों को समझा बुजा कर मृतक के शव का पहचान नामा कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है आपको बता दें कि पीली भीत के थाना हजार शेत्र के टाटर गंच में ग्रामीन की गोली लगने से मोत हो गई है गाम वालों को आरोप है कि गोली वनकर्मियों ने मारी है उनका कहना है कि जब देर रात उनके जानवर घर वापिस नहीं आये तो उनकी तलाश करने के लिए दोनों ग्रामीन किसान जंगल की तरफ गए थे वापिस आते समय गाम के पास उने बाइक सवार तीन वनकर्मी मिले और बगैर पूश्ताच की एक वनकर्मी ने गोली तक चला दी जिसमें एक व्यक्ति की मोत पर ही मोत हो गई और एक गंभी रूप से घायल है जिसको CHC पुनरपूर में भरती कराया गया है जहां उसका इल सुषना पर S.P. ने मोके पर पहुंच कर शवका पंच नामा कर पोस्त मॉटम के लिए भेजा और ग्रामीनों की तहरीर पर तीन वनकर्मियों के खिलाफ हत्या के मामले में थाना हजारा में रिपोर्ट दर्श कर ली है और मामले की जाच कर जल्दारोपियों को गिर्फतार करने की बात कहीं अपका बूद सिंग यह मेरा रड़का कलवंत सिंग क्या हो गया था क्या घटना होगी लिए भैंशी हमारी जंगल में चार खोई थी वो खोड़ने गये थे गौंबार जब गौंग के पास आया गो गौंग में छड़का थी खड़ंजा हमारे घर सैड में आ रहे थे वहां चानक यह जग्लात वाले आगे से फैट गार और तीन लोग जा रहे थे कंवार तक जो फैट गार रहे औंधोंने तरंट आतर इनको गोली मार दिया साथ वाले ने भाग के गए उन्होंने मेरे को बताया बाबाजी यह बात हो गई है फैट गार कनया है उस गेडिया जघरात की किस चक में मारें और में चक में नहीं मारें यृइसे वह उद्धे ने वडोस मारा हैं यह तह लगी ima ऊत्व एब ऊपिसामने यह तोरा क्षार रिईय है को दुख्णम कोई दुख्यास वहर नहीं वम GP Kaycharge यह प्राता आज आ रहे थे लकड़ी बेकत्र करके मिर्टक कुलवन्थ जी की वन कर्मियुद पर आरूपित किया गया है कि उन लोगों ने गोली मार करके इनकी हत्या कर दिया है मौके पे मौझूद हूँ यह टाटर गंज के गटनास्थल पे जहां पर आप पाइट ले रहे हैं अभ्योग 302 का पंजिकित कर लिया गया है सौको कबजे में लेकर परिछण हेतों भेजा गया है बैग्यानी तरीके से विवेचना की जाएगी गुर्दोस के अधार पर जो दोसी वन करमी है उनका निधारन करके कुछ तीन लोगों का नाम भी बता रहे हैं जिन लोगों ने फायर करके यह अत्या की है उनका गुर्दोस के अधार पर विवेचना का निस्तान की जाएगा और उन पर कारवाई की जाएगी